हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi Chess Videos में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको awesome middle game chess trick दिखाऊंगा from the game of chess queen. जी हाँ, बिल्कुल, chess queen means Judit Polgar, ठीक है ना दोस्तों। और आपको Judit Polgar के बारे में बता दूं, ये एक लौती चेस प्लेयर है जिसने जो वर्ल्ड चैम्पियन है, ठीक है ना, गैरी कास्परोव, उनको being a ladies being a female beat किया था। तो आइए शुरू करते हैं उनकी ये गेम जो कि खेली गई थी 1988 में अगेंस्ट पेवलीना। और दोस्तों, इस गेम में उन्होंने काफ़ी अच्छी Middle Game Chess Strategy का डेमोन्स्ट्रेशन दिया था। उन्होंने क्या किया था, जब सामने वाला फियांचेटो बिशप खेलता है, ठीक है ना, लाइक पॉन जी सिक्स या फिर पॉन टू जी थ्री, और जो बिशप है अगर उसका वो एबसेंट हो जाता है तो जो सराउंडिंग डार्क स्क्वायर है वो काफ़ी वीक हो जाते हैं। तो इस गेम में हम देखेंगे कि कैसे उसी वीक स्क्वायर का इस्तेमाल करना है। सो, काफ़ी अच्छी गेम है और गेम के ख़त्म होने के बाद मैं आपको एक नई इंटरेस्टिंग चेस पजल दूंगा और जो लास्ट पजल है उसका सॉल्यूशन भी दूंगा, तो कहीं जाइएगा मत। आइए शुरू करते हैं। Pawn to E four by Judit Polgar, pawn to C five Sicilian defence. अब नाइट एफ थ्री खेला गया, knight C six, bishop to B five and now pawn to G six. Black ने यहाँ पे बिशप जी सेवन और काइंड ऑफ ड्रैगन वेरिएशन आप बोल सकते हो इसको। और यहाँ पे खेला गया दोस्तों castled, bishop to G seven और अब पॉन टू सी थ्री। यहाँ पे वाइट का इंटेंशन क्लियर है कि वो पॉन टू डी फोर खेलना चाहते हैं, ठीक है ना, और सेंटर में अपने दोनों पॉन रख के खेलना चाहते हैं, इसलिए ब्लैक ने यहाँ पे खोला खेला ई फाइव। और दोस्तों आपको फर्स्ट पहली बार वीडियो पॉज करना है, सोचो क्या हम डी फोर खेल सकते हैं। रेडी? जी हाँ, यहाँ पे Chess Queen ने खेला D four, E capture D four, pawn capture D four, knight capture D four और अब नाइट कैप्चर डी फोर के बाद अगेन आपको वीडियो पॉज करके सोचना है कि आप पॉन कैप्चर डी फोर खेलोगे या फिर बिशप कैप्चर डी फोर। दोस्तों यहाँ पे बिशप कैप्चर डी फोर है वो गलती होगी, क्योंकि यहाँ पे वाइट खेल सकता है नाइट टू सी थ्री और अब ब्लैक को डेवलपमेंट में काफ़ी दिक्कत आएगी। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे अगर आप नाइट टू ई सेवन खेलते हो दोस्तों, देन सिंपली मैं बिशप टू एच सिक्स खेल दूंगा और आपको कैसल करने में काफ़ी दिक्कत आएगी, है कि नहीं। सो, अगर आप वापस बिशप टू जी सेवन ले जाते हो नाइट सी थ्री के बाद, ठीक है ना, फिर मैं दोस्तों खेलूंगा नाइट डी फाइव। काफ़ी इंपॉर्टेंट मूव है। अब वाइट ब्लैक को अभी भी अपने डेवलपमेंट में काफ़ी दिक्कत आएगी। फॉर एग्जांपल अगर वो नाइट ई सेवन निकाले या फिर एफ सिक्स निकाले, हम सिंपली बिशप जी फाइव खेल के, ठीक है ना, नाइट को पिन करेंगे और अगर अब कैसल आता है दोस्तों फिर ई फाइव और ब्लैक की नाइट चली जाएगी। सो ये भी हो नहीं सकता। सो क्या हो सकता है? So bishop G five, sorry bishop G seven, knight D five, knight F six और बिशप जी फाइव के नाइट पिन करने के बाद जो ब्लैक है वो हमारे बिशप पे अटैक कर सकता है। उस केस में भी दोस्तों हम खेलेंगे पॉन टू ई फाइव और वो अब हमारा अगर बिशप मारता है जो कि फोर्स है, उसके बाद हम pawn capture F six, again एक pawn sacrifice, bishop capture F six और अब क्वीन टू एफ थ्री।
बिशप है उस पर दोबारा अटैक किया है। बिशप अगर ई सेवन पे बैक जाता है दोस्तों then simply rook E one और हम विन हो जाएंगे। सो ये पॉसिबल नहीं है। सो बिशप अगर जी सेवन पे बैक जाता है दोस्तों, फिर simply rook A to E one check, king जाना पड़ेगा एफ एट पे बैक, और अब हम खेल सकते हैं दोस्तों रुक टू ई सेवन। और यहाँ पे ब्लैक के लिए अच्छा यही है कि वो अपनी क्वीन सेक्रीफाइस देगी। अगर वो कुछ और ट्राई करता है जैसे कि पॉन टू एफ फाइव, फिर हम रुक दूसरा है वो ई वन पे लाएंगे दोस्तों यहाँ पे, ठीक है ना, रुक चेक देके उसकी क्वीन मारने की भी थ्रेट है। और अगर वो क्वीन कहीं पे सेव करता है लाइक दिस, तो फिर हम दोस्तों उसकी Checkmate कर देंगे, rook to E eight check, king यहाँ पे, और अब rook to E seven checkmate. So all in all knight D four के बाद, नाइट कैप्चर डी फोर के बाद जो ब्लैक है उसको फोर्स था कि वो पॉन कैप्चर डी फोर ही मारे, ठीक है ना। यहाँ पे वाइट ने खेला ई फाइव। अब देखिए ये पॉन गया था वापस मिल गया। अब यहाँ पे दोस्तों बिशप कैप्चर ई फाइव नहीं हो सकता, अदरवाइज सिंपली रुक ई वन, और अगर वो उसको सपोर्ट करे for example pawn to F six या फिर क्वीन ई सेवन या इवन क्वीन सी सेवन से किसी भी तरह, ठीक है ना, हम simply pawn to F four खेलेंगे और ये बिशप पिन है सो चला जाएगा। So basically E five pawn को कैप्चर नहीं किया जा सकता। और अब देखिए जो नाइट है उसके डेवलपमेंट में भी काफ़ी दिक्कत होगी, नाइट जो अपने एफ सिक्स स्क्वायर है उधर नहीं आ पाएगी। सो इसीलिए गेम में खेला गया दोस्तों knight to E seven, bishop to G five, knight को पिन किया और यहाँ पे ब्लैक ने कैसल कर दिया दोस्तों। और अब queen capture on D four. और इस पोजीशन में ब्लैक के लिए बेटर मूव यही होती कि वो नाइट एफ फाइव खेलते, ठीक है ना। अगर वो ब्लैक की क्वीन मारते तो वो भी मार सकते, लेकिन यहाँ पे जो वाइट है वो क्वीन डी टू खेल के गेम कंटिन्यू कर सकता है। But actually queen capture D four के बाद गेम में खेला गया नाइट सी सिक्स और अब आया queen to D four, sorry queen to H four. तो बेसिकली क्वीन पे अटैक है, सो क्वीन गई बी सिक्स पे, हमारे बिशप पे अटैक है। So knight to C three, piece develop किया और बिशप को प्रोटेक्ट किया। और दोस्तों यहाँ पे खेला गया बिशप कैप्चर बी फाइव। और पहली बार video pause, sorry again video pause करो और सोचो कि बिशप कैप्चर बी फाइव अब ब्लैक की थ्रेट क्या है। ऑलवेज दोस्तों ये याद रखो आप कि ओपोनेंट की थ्रेट को काउंट करना काफ़ी अच्छा रहता है। सो यहाँ पे दोस्तों ओपोनेंट की थ्रेट है बिशप कैप्चर सी थ्री और उसके बाद पॉन कैप्चर सी थ्री के बाद क्वीन कैप्चर बी फाइव और आपका पीस चला जाएगा, वाइट का पीस। दोस्तों यहाँ पे Chess Queen यानी कि Judit Polgar ने काफ़ी बेहतरीन मूव खेली। उन्होंने खेला rook A to E one, piece का sacrifice. So bishop capture C three, pawn capture C three और अब क्वीन कैप्चर बी फाइव। और दोस्तों यहाँ पे आपको वीडियो पॉज करना है, ठीक है ना, और वाइट के लिए विनिंग मूव फाइंड करनी है।
रेडी? यहाँ पे दोस्तों अगर आप सोच रहे हो कि आप बिशप टू एफ सिक्स खेल के, ठीक है ना, क्वीन एच सिक्स खेलोगे और क्वीन जी सेवन Checkmate कर दोगे, तो ये थोड़ी गलती रहेगी आपकी, क्योंकि जो ब्लैक है वो क्वीन एच फाइव खेल सकता है। सो यहाँ पे पहले गेम में खेला गया दोस्तों क्वीन टू एच सिक्स, और यहाँ पे बेटर यही रहता ब्लैक के लिए कि वो अपनी क्वीन दे दे, बट उन्होंने खेला क्वीन टू एफ फाइव, ठीक है ना, बिशप एफ सिक्स प्रिवेंट कर दिया और वो बोल रहा है अब तू क्या करेगा, बिशप एफ सिक्स तो आने वाला है नहीं, so queen G seven checkmate कैसे होगी। सो यहाँ पे दोस्तों आपको वीडियो पोस्ट करना है and find the winning move. Really beautiful and awesome chess trick, ठीक है ना। ये काफ़ी दोस्तों कॉमन है जब आपका डार्क स्क्वायर बिशप जो है वो एबसेंट होता है। रेडी दोस्तों, गेम में खेला गया queen capture F eight boom, और यहाँ पे ब्लैक ने रिजाइन कर दिया। क्यों रिजाइन किया? क्योंकि अगर बिशप कैप्चर एफ एट आता है then bishop to H six check, king to G eight force, और अब rook to E eight is a checkmate. So ठीक है नहीं, एकदम Awesome Chess TRicks है ना। तो देखिए दोस्तों, अब हम कल की जो पजल है उनका सॉल्यूशन देखेंगे। कल जो मैंने आपको पजल दी थी वो ये रही आपकी स्क्रीन पे। और दोस्तों इस पजल में ब्लैक की मूव थी और ब्लैक को कुछ मटेरियल गेन करना था, ठीक है ना। सिर्फ एक ही बंदे ने सही आंसर दिया है। मैंने कल रात तक लगभग एक या दो बजे तक कमेंट पढ़ी थी और उसमें से मैंने देखा था एक ही बंदे ने सही आंसर दिया था, माथुर जी ने। दोस्तों इस पोजीशन में bishop capture F four is the correct move, ठीक है ना। आपको पोन मिल गया है, आप उसकी नाइट पे अटैक भी कर रहे हो, ठीक है ना। आपकी नेक्स्ट मूव में थ्रेट होगी, नाइट टू ई फाइव भी आप खेल सकते हो। सो बेसिकली ये जो पोजीशन है वो काफ़ी अच्छी है। और नाइट ई फाइव खेलने के बाद अगर ब्लैक ध्यान नहीं रखता है, सॉरी वाइट ध्यान अगर नहीं रखता है, तो फिर हम नाइट कैप्चर डी थ्री भी खेल देंगे और क्वीन कैप्चर एच फोर भी खेल सकते हैं। सो बेसिकली ये मूव इतनी अच्छी क्यों है? क्योंकि यहाँ पे अगर रुक कैप्चर एफ फोर आता है, ठीक है ना, फिर हम खेलेंगे दोस्तों knight to E five. Queen पे अटैक है बेसिकली, और ऐसी कोई जगह नहीं है जहाँ पे क्वीन रह के ये रुक को सपोर्ट कर पाए, मतलब क्वीन को कहीं पे जाना ही पड़ेगा और वो I think H three is a force, otherwise तो नाइट कैप्चर रुक के बाद उसकी क्वीन भी जा रही होगी, सॉरी नाइट भी जा रही होगी और एच फोर। सो बेसिकली अब एक क्वीन कहीं पे भी खेले, ठीक है ना, मैं यहाँ पे सिंपली एच थ्री रख रहा हूँ, तो फिर दोस्तों हम नाइट कैप्चर एफ फोर रुक मार देंगे और नेक्स्ट मूव में नाइट कैप्चर डी थ्री भी खेलने वाले हैं। सो ऑल इन ऑल ये जो पोजीशन है, ठीक है ना, वो ब्लैक के लिए विनिंग है। So basically it was bishop capture F four. तो दोस्तों मैंने लास्ट में आपको बोला ही था कि आपको जो है एक थ्रेट है, नाइट टू ई फाइव की भी थ्रेट है, ठीक है ना, ऐसा सब मैंने बोला था। तो बेसिकली वो एक काइंड ऑफ हिंट ही थी।
तो दोस्तों ये पज़ल काफ़ी अच्छी थी। और दोस्तों मेरे पज़ल देने का मेन पर्पज़ ये है कि एक तो आपकी एंड गेम और दूसरा आपकी जो टैक्टिक्स है वो इम्प्रूव हो, ठीक है ना। ये दो ही रीज़न की वजह से दो काइंड की ही मैं पज़ल देता हूँ आपको। इसमें आप कभी नहीं देखोगे कि मैंने आपको ओपनिंग रिलेटेड पज़ल दी होगी, इनफैक्ट दूंगा भी नहीं। सो, अब हम आज की पज़ल की ओर चलते हैं और आज की पज़ल ये रही आपकी स्क्रीन पे। और दोस्तों यहाँ पे ब्लैक ने लास्ट मूव जो खेली है वो खेली थी क्वीन टू एफ टू। और अब प्रॉब्लम ये है कि वाइट जो रुक से क्वीन मारता है तो पॉन कैप्चर और ब्लैक की जो पॉन है क्वीन हो रहा है, और सो इसमें तो ब्लैक विन हो जाएगा। सो ये अच्छी मूव नहीं है। सो फिर अच्छी मूव की है, अगर आप रुक भी मूव करते हो दोस्तों फिर भी एक दिक्कत है कि क्वीन एफ फोर जाएगी और बाद में क्वीन टू एच फोर, और ये काफ़ी डेंजरस थ्रेट है। सो यहाँ पे कैसे खेला जाए, क्योंकि आप रुक मूव करते हो तो क्वीन आ रही है, रुक से क्वीन मार रहे हो तो भी दिक्कत आ रही है, तो फिर अब क्या, यहाँ पे आप सोचो, ठीक है ना। इस पजल का सॉल्यूशन नेक्स्ट वीडियो में दूंगा। सो दोस्तों मुझे आशा है कि मेरा वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।